किचन के लिए उपयोगी टिप्स। पहला है, कच्चे टमाटर को पकाने के लिए उसे कागज़ की थैली में रखकर अंधेरी जगह पर रख दें। इससे टमाटर जल्दी पकते हैं। प्याज का तड़का देते समय उसमें थोड़ा सा नमक डाल देने से प्याज जल्दी पक जाते हैं। पकौड़े बनाते समय बेसन में थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर मिला देने से तेल का उपयोग कम होता है। गुलाब जामुन बनाते समय मिश्रण में थोड़ा सा पनीर मिला देने से गुलाब जामुन स्वादिष्ट और नरम बनेंगे। मटर पनीर की सब्जी बनाते वक्त उसमें एक कप दूध डाल देने से सब्जी स्वादिष्ट बनती है। मौसमी के छिलके को हल्का गर्म करने से छिलके कड़क हो जाते हैं। इस छिलके का पाउडर बनाकर उसे हलवे में या केक बनाते वक्त उसमें डालने से मौसमी की सुगंध और स्वाद दोनों आते हैं। गोभी को लंबे समय तक फ्रेश रखने के लिए गोभी के फ्लावर को डंठल से अलग करके उसके टुकड़े कर लीजिए और एयर टाइट डिब्बे में भरकर रख दीजिए, इससे वह ख़राब नहीं होगा। उबले हुए आलू का पानी रेशम के कपड़े साफ करने के लिए सबसे अच्छा उपाय है। दही को गाढ़ा बनाने के लिए दही जमाते वक्त उसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डाल देने से दही गाढ़ी जमती है। अगर यह किचन टिप्स आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें।